हरीशा दर्शकों, Vedic Astro Kendra में आपका स्वागत है। मैं ज्योतिष आचार्य पूजा आज आपको बताने वाली हूँ आज का दिन आप सभी के लिए कैसा जाने वाला है उन तमाम बारह राशियों के बारे में। लेकिन सबसे पहले जान लेते हैं आज का पंचांग। लेकिन उससे पहले मैं आपसे एक निवेदन करना चाहूँगी कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन ज़रूर प्रेस करें, साथ ही हमारे चैनल को लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो जान लेते हैं आज का पंचांग। आज है 7 june 2023, दिन है बुधवार, तिथि है चतुर्थी और नक्षत्र रहेंगे उत्तराषाढ़ा, जिनके स्वामी है सूर्य। तो जान लेते हैं आज के दिन आप सभी के लिए कैसा जाने वाला है। शुरुआत करेंगे पहली राशि मेष राशि से। मेष राशि की बात करें तो आज आपके कार्य क्षेत्र में यानी कार्य क्षेत्र में कुछ बेहतर आप देखेंगे। आपके जो स्टेटस में वृद्धि आपको देखने को मिलेगी, खासकर आपके अधिकारी और सहयोगी से आपको अच्छा खासा मदद देखने को मिलेगी। आप इसका भरपूर फायदा उठाएं, अपने काम में सिंसेरिटी दिखा के, गंभीर गंभीरता दिखा के, अगर आप चाहते हैं कि आपको आगे तरक्की मिले। हालांकि कुछ संघर्ष और मेहनत तो बना हुआ है, लेकिन फिर भी आज के दिन आपके कार्य के लिए बहुत ही बेहतर रहने वाला है। इसके अलावा आपके घर में कुछ आपके तनाव देखने को मिल सकता है, लेकिन फिर भी आज आप पूरी तरह से कॉन्फिडेंट नजर आएंगे। जीवन साथी के साथ कुछ अच्छा समय बिता सकते हैं। इसके अलावा विद्यार्थी अपने पढ़ाई के लिए काफ़ी उत्साहित रहेंगे, प्रदर्शन भी बेहतरीन रहेगा। आज आपके सेविंग्स के लिए कुछ अच्छा प्लानिंग कर सकते हैं, जिसमें आपको कुछ सकारात्मक परिणाम देखने को मिल सकता है। व्यवसाय के लिए कुल मिला के बात करें तो काफ़ी आपको संघर्ष की ज़रूरत है और आपको काफ़ी पेशेंस की ज़रूरत है, धैर्य की ज़रूरत है। भाग्य सपोर्ट की बात करेंगे सत्तर प्रतिशत है और भाग्य अंक आपका सात है। हमारी दूसरी राशि वृषभ राशि के बारे में जान लेते हैं। वृषभ राशि की बात करेंगे तो पिता के साथ कुछ किसी बात को लेकर मतभेद हो सकता है, तर्क वितर्क में ना पड़ें। इस अगर आपके किसी बात को लेकर आपके पिता के साथ किसी बात को सहमति नहीं है तो बजाय इसके कि उनके साथ तर्क वितर्क करें, शांति से अपनी बात को कहें। बात छोटी होकर आगे बड़ी कब हो जाए ये पता नहीं चलता, इसलिए काफ़ी आपको ध्यान देने की आवश्यकता है। इसके अलावा आपकी उच्च शिक्षा के लिए आपको बेहतर विकल्प सब मिलेंगे। किसी धार्मिक कार्यक्रम में आप अपना रुचि दिखाएंगे, किसी धार्मिक समारोह में आप यह सम्मिलित हो सकते हैं। इसके अलावा किसी सामाजिक कार्य से भी जुड़ना चाहेंगे, इसके लिए किसी औरत को भी प्रेरित करना चाहेंगे। लेकिन आपको अपने पेट का विशेष ध्यान रखना होगा, कुछ लीवर से संबंधित समस्या हो सकती है, खान पान का आपको विशेष ध्यान रखना होगा। इसके अलावा कार्य क्षेत्र में आपका संघर्ष थोड़ा सा बना हुआ है, लेकिन कुल मिला के अपने काम को करने में सफल प्राप्त होंगी। साथ ही कुछ आपके भीतर कुछ ईगो को लेकर समस्या हो सकती है, जिसका असर आपके पार्टनर के साथ या आपके जीवन साथी के साथ देखने को मिल सकता है। हो सके तो अपने अहम को एक तरफ रखें, दूसरों को भी कहना का मौका दें, क्योंकि आप सही हैं ये बात तो हमेशा सही नहीं हो सकती। दूसरों को भी कहना का मौका दें क्योंकि वो भी अपनी बात को कह सकें। साथ ही दूसरों को समझने की कोशिश जितना करेंगे उतना ही आज का दिन आपके लिए बेहतर जाएगा। भाग्य सपोर्ट की बात करेंगे पैंसठ प्रतिशत है और भाग्य अंक आपका तीन है। हमारी तीसरी राशि मिथुन राशि के बारे में जान लेते हैं। मिथुन राशि की बात करेंगे तो आज आपको कुछ स्वास्थ्य संबंधी समस्या अचानक हो सकती है, कुछ सांसों संबंधी दिक्कत हो सकती है, कुछ इन्फेक्शन हो सकता है। अपनी सेहत का विशेष ध्यान रखें। इसके अलावा जॉब में किसी बात को लेकर अचानक अड़चन देख सकते हैं, खासकर अधिकारी से आपका कुछ मनमुटाव हो सकता है, किसी बात को लेकर मिसअंडरस्टैंडिंग हो सकती है या कुछ काम आपको दिया है जिसे आप करने में असमर्थ हैं, लेकिन आपने अपनी बात को स्पष्टता से नहीं कहा है, जिसके कारण कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई है या हो सकती है। इसका आपको विशेष ध्यान रखना होगा। जीवन साथी के साथ आपका संबंध काफ़ी भावनात्मक तौर से काफ़ी मजबूत जुड़ा रहेगा, लेकिन अगर आप प्रेम संबंध में हैं तो उसमें आपको कुछ उतार चढ़ाव देखने को मिलेगा। ये आपकी परीक्षा की घड़ी है, क्योंकि इसमें ही आपको पता लगेगा कि आपके जो प्रेम संबंध में जो आपके पार्टनर हैं वो आपके लिए कितना गंभीर है, सिंसियर है, इसके बारे में आपको जानकारी होगी। भाग्य सपोर्ट की बात करेंगे अस्सी प्रतिशत है और भाग्य अंक आपका तीन है। बात करेंगे चौथी राशि कर्क राशि की। कर्क राशि की बात करेंगे तो जीवन साथी के साथ किसी बात को लेकर मतभेद हो सकता है, कोई बात को लेकर आपके बीच में असहमति हो सकती है। ये बहुत बड़ा मुद्दा है, क्योंकि जब आपके बीच में ईगो की प्रॉब्लम आ जाती है तो रिश्ता ना चाहते हुए भी तनावपूर्ण हो जाता है। ये बात आपको समझनी होगी। इसके अलावा माता की सेहत का आपको विशेष ध्यान रखना होगा। बिजनेस में लेके कुछ डिसीजन लेना चाह रहे हैं लेकिन असमर्थ महसूस कर रहे हैं तो बेहतर ये होगा कि पिता की सलाह लें, आपको उनका आशीर्वाद लेना चाहिए तो आपको ज़रूर फ़ायदा होगा। इसके अलावा अपने भीतर किसी बात को लेके चिंता बना रखे हैं, जो एक आपकी मुंह से कुछ निकल गया ऐसे जिसके लिए आपको पछतावा हो रहा है, तो बहुत सोच समझ के बोलना है, क्योंकि मंगल अभी आपके लगन में ही जो गोचर कर रहे हैं, जिसके कारण आपके आसपास के लोग थोड़ा व्यथित या दुखी हो सकते हैं, इसका आपको विशेष ध्यान रखना होगा। इसके अलावा कार्य क्षेत्र में कुछ बेहतरीन बदलाव देखने को मिलेगा, जिसके लिए आप शुरुआत में तो तैयार नहीं होंगे, लेकिन बाद में आपको ये बात की समझ आएगी कि ये आपके करियर के लिए बहुत अच्छा है। आसपास की यात्रा का भी जा सकते हैं, जिसके लिए आपको कुछ संघर्ष देखने को मिल सकता है, लेकिन कुल मिला के आपके लिए जो अनुभव रहेगा आपके फ़ायदे के लिए रहेगा। भाग्य सपोर्ट की बात करेंगे पचहत्तर प्रतिशत है और भाग्य अंक आपका दो है। हमारी पांचवी राशि सिंह राशि के बारे में जान लेते हैं। सिंह राशि की बात करें तो अचानक कुछ नर्वसनेस के सिस्टम में कुछ आपको दिक्कत आएगी, यानी कुछ घबराहट की समस्या हो सकती है। कुछ स्किन से संबंधित, त्वचा से संबंधित इन्फेक्शन हो सकता है, खासकर पानी से संबंधित हो सकता है, या आपको इसे किसी ठंड के कारण ऐसा हो सकता है, तो आपको इसका विशेष ध्यान रखना होगा। कुछ रैशेज़ की समस्या भी हो सकती है। इसके अलावा अगर जो शुगर के पेशेंट हैं उनको अपना जो खान पान का विशेष ध्यान रखना होगा। कुछ नुकसान या कुछ अचानक खर्चा आपको देखने को मिल सकता है, जिसके कारण थोड़ा सा अपसेट हो सकते हैं, आपकी प्लानिंग थोड़ी ऊपर नीचे हो सकती है। इसके अलावा विद्यार्थी अपने पढ़ाई के लिए थोड़ा गंभीर तो रहेंगे, लेकिन कहीं ना कहीं उनका मन पढ़ाई से उच्चाट रहेगा। फोकस बनाने की बहुत आवश्यकता है। जीवन साथी के साथ कुछ संघर्ष तो रहेगा, लेकिन फिर भी कुल मिला के आप एक दूसरे के साथ सहयोग से काम करेंगे, दूसरे के प्रति गंभीर रहेंगे, ये बात आपको समझना होगा। लेकिन कार्यक्षेत्र में आपको अधिकारी से अच्छा खासा सपोर्ट देखने को मिलेगा, लेकिन कहीं ना कहीं आपके भीतर कुछ ना कुछ संदेह या शंका बनी रह सकती है, क्योंकि कहीं ना कहीं आपके मन में लग रहा है कि जो आप देख रहे हैं वो उसकी जो हकीकत है, सत्यता है, वो सही नहीं है, क्योंकि ग्राउंड रियलिटी कुछ और ही है। बहुत सतर्क रहने की आपको आवश्यकता है। किसी प्रकार के भी राजनीतिक से अपने आप को दूर रखें।
भाग्य सपोर्ट की बात करेंगे साठ प्रतिशत है और भाग्य अंक आपका सात है। हमारी छठी राशि कन्या राशि के बारे में जान लेते हैं। कन्या राशि की बात करेंगे तो पढ़ाई के लिए बहुत ही बेहतरीन प्रदर्शन करने देख पाएंगे, स्टूडेंट है, विद्यार्थी है। इसके अलावा अगर आप किसी इंस्टीट्यूट में या किसी संस्थान में एडमिशन के लिए प्रयास करें तो उसमें भी अच्छा खासा आपको सपोर्ट देखने को मिलेगा। पिता का सपोर्ट आपके साथ रहेगा। साथ ही आपके मन में जो भी दुविधा थी या कुछ भी संदेह था उसकी भी आज क्लैरिटी होगी, स्पष्टता होगी, आप आपको देखने को मिलेगा। यही कुछ हम रिलेशनशिप में देख सकते हैं। अगर आप प्रेम संबंध में हैं तो कुछ स्पष्टता आपको देखेंगे जिसके कारण आप अपने आप को इस रिलेशनशिप से दूर रखना चाहेंगे। इसके अलावा फिर भी आपके मन में कहीं ना कहीं इस बात को लेके एक होप बनी रहेगी, आशा बनी रहेगी कि आप इस रिलेशनशिप को आगे ले जा सकते हैं। कुछ चीज़ें वक्त के लिए छोड़ दें क्योंकि वक्त ही आपको बताएगा कि क्या सही है और क्या गलत है। उससे पहले आपने अपनी तरफ से जो भी कोशिश करी है अब आपका काम है कि शांत होकर बैठ जाएं। इसके अलावा जीवन साथी के साथ कुछ अच्छा दिन आप देख पाएंगे। कार्यक्षेत्र का माहौल को मिला के समान रहने वाला है। भाग्य सपोर्ट की बात करेंगे अस्सी प्रतिशत है और भाग्य अंक आपका तीन है। बात करेंगे सातवीं राशि तुला राशि की। तुला राशि की बात करेंगे तो आज अपने मन में किसी प्रकार की हलचल देख सकते हैं, कुछ उलझन या तनाव देख सकते हैं। कुल मिला के कुछ खुशी खोजने की कोशिश करें लेकिन कहीं आपको मिल नहीं पाएगी। पिता की सेहत का आपको विशेष ध्यान रखना होगा, कुछ सेहत से संबंधी समस्या हो सकती है। इसके अलावा आपसे कोई और बात करके अपने आप को थोड़ा हल्का महसूस कर सकता है। आपके भीतर कुछ ऐसी डिवाइन या कुछ दिव्य अनुभूति भी हो सकती है जिसके कारण अन्य व्यक्ति जो आपके आसपास है वो कुछ अच्छा अनुभव कर सकते हैं। अपने भीतर जो है एक शांति बना के रखें। इसके लिए आप किसी इष्ट देव का, जो भी आपके इष्ट देव हैं जिन पर आपकी श्रद्धा है, उनका आप जाप कर सकते हैं, उनका मंत्र का जाप कर रहे हैं, निरंतर करें, आपके कॉन्फिडेंस, आपके आत्मविश्वास में वृद्धि होगी। इसके अलावा कार्यक्षेत्र में आपका काफ़ी अच्छा माहौल देखने को मिलेगा, लेकिन कुल मिला के आत्मबल की, आत्मविश्वास की कमी यानी मनोबल में कुछ गिरावट देखने को मिल सकती है। किसी कारणवश आपको जल्दीबाजी में रह सकते हैं, कुछ जल्दबाजी में करना चाह रहे हैं, लेकिन ये आपके लिए घातक साबित हो सकता है। इसके अलावा किसी के साथ अगर रिलेशनशिप में जुड़े हैं, खासकर कार्य क्षेत्र में, तो ये आपको समझना होगा कि इसका भविष्य क्या है, क्योंकि कुछ भी नज़र नहीं आ रहा, कुछ क्लैरिटी नज़र नहीं आ रही, सब जगह कन्फ्यूजन है। बेहतर ये रहेगा कि अपने आप को इन सब चीज़ों से दूर रख के अपने काम पे फोकस करें, क्योंकि यही आपको आगे लेके जाएगा और यही आपके काम आएगा। इसके अलावा कुछ काम नहीं आने वाला है। यदि आप इस बात को समझेंगे तो आप समझ पाएंगे कि जो बात कही गई है आप ही के भलाई के लिए है। इसके अलावा जीवन साथी के साथ आपका समय काफ़ी बेहतर रहेगा, लेकिन फिर भी अपने अहम को बीच में ना लेकर आएँ। हो सकता है आपके जीवन साथी के अहम के कारण कुछ आपको परेशानी देखने को मिल सकती है। विवाह के प्रस्ताव में बात तो चर्चा होगी, लेकिन चर्चा ही रह जाएगी, कुछ कुछ फाइनलाइज होने में कुछ समय लग सकता है या बात आगे के लिए टल सकती है। भाग्य सपोर्ट की बात करेंगे अठहत्तर प्रतिशत है और भाग्य अंक आपका एक है। दर्शकों बात करेंगे हमारी आठवीं राशि वृश्चिक राशि के बारे में। वृश्चिक राशि की बात करेंगे तो जीवन साथी के साथ किसी आसपास की यात्रा पर आप जा सकते हैं। हालांकि ये यात्रा आपके लिए इतनी सुखद तो नहीं हो सकती, कुछ तनाव या मनमुटाव भी देख सकते हैं। कुछ यही हालत जीवन साथी के साथ दे सकते हैं, क्योंकि सूर्य भी आपके सप्तम भाव में गोचर कर रहे हैं, तो अपने अहम को बीच में मत लेकर आए। ईगो के कारण आपके बीच में थोड़ी समस्या थोड़ी आप देख सकते हैं, थोड़ी बढ़ सकती है। इसके अलावा जो विद्यार्थी स्टूडेंट है अपनी पढ़ाई के प्रति तो काफ़ी गंभीर रहेंगे, लेकिन साथ ही किसी रिसर्च एक्टिविटी में भी वो ज़्यादा इंटरेस्ट लेंगे या दिलचस्पी दिखाएंगे।
इसके अलावा अगर लाभ के लिए आप सोच रहे हो तो कुछ संघर्ष आपको देखना पड़ सकता है, क्योंकि जो भी आपके सामने अपॉर्चुनिटी या कुछ अवसर आपके सामने आ रहा है लेकिन वो आपकी जो स्किल है, आपकी प्रोफाइल है, उसके साथ बिल्कुल भी मैच नहीं हो रहा। ये आपका हाल आपके कार्यक्षेत्र में भी हो सकता है। बहुत कोशिश करने के बावजूद भी बहुत से ऐसे काम हैं जिसको आप करने में असमर्थ महसूस कर रहे हैं, करने के बावजूद भी आपको वैसी अप्रिसिएशन नहीं मिल रही, वैसी तारीफ़ आपको नहीं मिल रही जैसे आप डिज़र्व करते हैं, जैसे आप सोचते हैं या जैसा आप चाहते हैं। कुल मिला के कुछ स्थिति आपको थोड़ा धैर्य रख के करना पड़ेगा, क्योंकि ये स्थिति थोड़े टाइम तक ये चल सकती है। मन में धैर्य रखें, सकारात्मक अप्रोच रखें, पॉजिटिव एटीट्यूड रखें, स्थिति ज़रूर परिवर्तित होगी, साथ ही आपको लाभ भी ज़रूर प्राप्त होगा। कुल मिला के आपके जो परिवार के साथ है वो दिन सामान्य रहने वाला है। आपके भाग्य सपोर्ट की बात करेंगे अठहत्तर प्रतिशत है और भाग्य अंक आपका पाँच है। हमारी नौवीं राशि धनु राशि के बारे में जान लेते हैं। धनु राशि की बात करेंगे तो कुछ आपको प्रॉपर्टी संबंधित दिक्कत जो आपको चल रही है उसमें भी कुछ कमी आपको देखने को मिलेगी, लेकिन फिर भी लीगल समस्या बनी हुई है और लीगल समस्या के कारण आप इसमें कुछ कर नहीं पा रहे हैं, ये झुंझलाहट आपके मन में बनी हुई है। साथ ही ये समस्या जो है काफ़ी आगे तक भी खिंचने वाली है, तो बहुत धैर्य की आवश्यकता है। कार्य क्षेत्र में अपने अधिकारी के साथ बनाकर रखें, किसी कारणवश आप और उनके बीच में कुछ मतभेद हो सकता है, मिसअंडरस्टैंडिंग हो सकती है, स्पष्टता के साथ, स्पष्टता या क्लैरिटी के साथ चलें। इसके अलावा विद्यार्थी अपने पढ़ाई के प्रति काफ़ी गंभीर नजर आएंगे, काफ़ी अच्छा प्रदर्शन वो करेंगे, उनको देखने को मिलेगा। सिंसेरिटी बना के रखेंगे तो निश्चित आपको सफलता ज़रूर मिलेगी। कुछ यही हाल अपने प्रेम संबंध में भी देख सकते हैं। किसी कारणवश आप लोगों के बीच में विश्वास की कमी देखी जा रही है, विश्वास की कमी के कारण आपके भीतर कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है। इस रिलेशनशिप को लेके कहीं ना कहीं आपके मन में एक शंका या की स्थिति या भ्रम की स्थिति बनी हुई है। ये सब राहु के कारण ऐसा होता है। आपको लगता तो है कि आप काफ़ी अच्छा चल रहे हैं, काफ़ी प्रॉस्परस करें, काफ़ी उन्नति करें आपके रिलेशनशिप में, लेकिन कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ आपके भीतर डर या भय बना हुआ है। आपके भाग्य सपोर्ट की बात करेंगे साठ प्रतिशत है और भाग्य अंक आपका आठ है। दर्शकों बात करेंगे हमारी दसवीं राशि मकर राशि की। मकर राशि की बात करें तो भीतर अपने कुंठा लेके चलेंगे तो कैसे काम चलेगा। जीवन साथी के साथ आप इसका गुस्सा उतारेंगे या इसका गुस्सा आप अपने कार्यक्षेत्र में उतारेंगे तो उसमें भी आपको नीरसता देखने को मिलेगी। यही कारण है कि कार्यक्षेत्र में आपका मन बिल्कुल नहीं लग रहा है। केतु तो एक आपके लिए उत्पत्ति पैदा कर ही रहा है, साथ ही स्वयं भी अपने भीतर अपने कुंठा के कारण आप इस स्थिति को और भी नाजुक बना रहे हैं। इसके लिए आपको भीतर आत्मविश्वास जगाना होगा। हो सके तो ईश्वर पर ध्यान लगा के चलें, क्योंकि ईश्वर कुछ भी करता है, कोई भी काम करता है, वो हमारे भले के लिए होता है। ये बात कहना आसान है, लेकिन जिस दिन आप इस बात को समझेंगे तो उस दिन आप उनकी अनुभूति कर पाएंगे। वो दिव्य अनुभूति जब आपको होगी तो आपके अंदर आत्मविश्वास खुद ही जगेगा। इस जीवन में कुछ भी असंभव नहीं है, सब कुछ संभव है, लेकिन उसको नैतिकता से देखा जाए तो ही आप उसको सफलता प्राप्त कर पाएंगे। किसी का बुरा करके, किसी का गलत करके सफलता मिलना ना के बराबर है, क्योंकि वो उससे बड़ी असफलता तो हो ही नहीं सकती। इसके अलावा कार्यक्षेत्र में जैसे मैंने बताया नीरसता तो बनी हुई है, लेकिन फिर भी अपने काम में फोकस बना के रखें, कुछ भी करके अपने काम के भीतर इतना चले जाएं कि आपको कुछ नज़र ना आए। आपको सफलता निश्चित मिलेगी, ये गारंटी मैं आपको दे रही हूँ। इसके अलावा आपके जो परिवार में जो माहौल है कुल मिला के सामान्य रहने वाला है। जीवन साथी के साथ तो छोटी मोटी खटपट देख सकते हैं।
विद्यार्थी अपनी पढ़ाई के लिए काफ़ी गंभीर रहेंगे और काफ़ी अच्छा परिणाम भी उनको देखने को मिलेगा। आपके भाग्य सपोर्ट की बात करेंगे अस्सी प्रतिशत है और भाग्य अंक आपका दो है। हमारी ग्यारहवीं राशि कुंभ राशि के बारे में जान लेते हैं। कुंभ राशि की बात करें तो कुछ स्वास्थ्य संबंधी समस्या हो सकती है, कुछ अस्थमा से अगर आपको प्रॉब्लम है तो उसमें कुछ आपको ध्यान रखना होगा। इसके अलावा ब्लड से रिलेटेड समस्या हो सकती है, जो शुगर पेशेंट है काफ़ी सावधान रहें। इसके अलावा परिवार में कुछ अचानक खर्चा या नुकसान आप देख सकते हैं जो कि आपको थोड़ा अपसेट कर सकती है, जिसके लिए आपको काफ़ी भाग दौड़ भी करनी पड़ सकती है, इसका आपको विशेष ध्यान रखना होगा। जीवन साथी के साथ कुल मिला के सामान्य रहने वाला है और कार्य क्षेत्र में भी कुछ संघर्ष आपको देखने को मिलेगा। आप अपना जो ध्यान है कार्य के अलावा किसी दूसरी गतिविधियों में ज़्यादा लगा रहे हैं तो ये आपके लिए सही नहीं होगा, ये आपको समझना होगा, क्योंकि ये जो आपका ध्यान जहाँ लग रहा है ना वो आगे चल के आपके लिए ही नुकसान का साबित हो सकता है। कुछ लीगल समस्या भी देख सकते हैं, तो काफ़ी सावधान रहने की आपको आवश्यकता है। भाग्य सपोर्ट की बात करेंगे पैंसठ प्रतिशत है और भाग्य अंक आपका तीन है। हमारी बारहवीं राशि मीन राशि के बारे में जान लेते हैं। मीन राशि की बात करेंगे तो आज लाभ के लिए काफ़ी अच्छी स्थिति बनी हुई है, साथ ही आपके जीवन साथी के साथ भी कुछ अच्छा आपको देखने को मिलेगा। लेकिन कुल मिला के बात करें तो कुछ यात्रा के योग बन रहे हैं, कुछ छोटी मोटी यात्रा आप कर सकते हैं जिसमें आपको लाभ प्राप्त होगा। साथ ही अगर आप बिजनेस में हैं तो उसमें भी कुछ आपको अच्छा कोई प्रपोजल या डील आपको मिल सकती है। फाइनेंशियल आप सेक्टर में कुछ मजबूती देख पाएंगे। साथ ही शेयर मार्केट में कुछ इन्वेस्ट किया है तो उसमें भी कुछ अच्छा रिटर्न आपको देखने को मिलेगा। लेकिन कुल मिला के अपने भीतर एक जो है पॉजिटिविटी, सकारात्मक सोच बना के चलनी है। कहीं ना कहीं नींद की समस्या हो सकती है और जिसका मुख्य कारण आपकी टेंशन, आपकी जो चिंता है, तनाव है, वो हो सकता है। उससे आप दूर रहें और किसी धार्मिक स्थल पर बैठे तो आपको सकारात्मक ऊर्जा मिलेगी, ये आपके आत्मविश्वास को जरूर आगे बढ़ाएगी। भाग्य सपोर्ट की बात करेंगे अठहत्तर प्रतिशत है और भाग्य अंक आपका पाँच है। दर्शकों, आपके जो भी प्रश्न, सजेशन या क्वेरी है आप हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर डालें। हरे कृष्णा।